जिन स्थानों के होट्सपोर्ट में बदलने की आशंका है, उस पर भी हमें कड़ी नजर रखनी होगी, कठोर कदम उठाने होगे. नए होट्सपोर्ट का बनना हमारे परिश्रम और हमारी तपस्या को और चुनोती देगा, नए संकट पैदा करेगा. इसलिए अगले एक सप्ता में कोरोना के खिलाप लड़ाई में कठोरता और ज़्यादा बढ़ाई जाएगी. बीस एप्रिल तक हर कस्बे, हर थाने, हर जिले, हर राज को बड़ी बारी किसे परखा जाएगा. वहाँ लॉकडाउन का कितना पालन हो रहा है, उस खेत्र ने करोना से खुद को कितना बचाया है, इसका मुल्यांकर लगातार किया जाएगा. जो खेत्र इस अगनी परिक्षा में सफल होंगे, जो अपने अहां होट स्पोर्ट नहीं बढ़ने देंगे, और जिनके होट स्पोर्ट में बदलने की आशंका भी कम होगी, वहां पर बीस अप्रिल से कुछ जरूरी गतिविद्यों की अनुमती छुट्चाट दी जा सकती है, लेकिन याद रखिए, ये अनुमती सवशर्ट होगी, बहार निकलने के नियम बहुत सक्त होंगे, लॉक्डाउन के नियम अगर तूरते हैं, और करोना का पैर हमारे इलागे में पढ़ता है, तो सारी अनुमती तुरंथ वापिस ले ली जाएगी, और इसलिए न खुद कोई लापरवाही करनी है, और नहीं किसी और को लापरवाही करने देना है, मेरे देश्वासियों, कल इस बारे में, सरकार की तरफ से एक विश्ट,